कल से एक नई सीरीज़ शुरू की है। अगले बारह दिनों के लिए मैं आपसे बात करूँगा कि Leadership में जो अल्फ़ाबेट्स हैं, जो लेटर्स हैं, ये अपने आप में क्या मतलब लिए हुए हैं। तो Leadership का सबसे पहला लेटर है L. आज L से शुरू करूँगा। कल मैंने आपको इसकी एक भूमिका बताई थी कि लीडर्स आज के समय में कितने कम हैं। लीडर होना अपने आप में एक बहुत बड़ी स्किल है। कोई भी अपने माँ के पेट से सब, सब कुछ सीख के नहीं आता, उसको इसी दुनिया के अंदर सीखना होता है। और वो किस तरह से सीखता है, दुनिया की चालों को किस तरह से समझता है और किस तरह से अपने आप को इस दुनिया में स्थापित करके दूसरे को लीड करता है, दूसरे को टीच करता है, वो कहलाती है Leadership. तो Leadership का सबसे पहला अल्फ़ाबेट जो है वे है L. L से मतलब है लिसनिंग। सबसे अच्छा लीडर वो है जो अच्छी तरह से सुनना पसंद करता है। आपके पास कोई भी मैटर आता है, आप किसी की कोई प्रॉब्लम है, किसी का कोई दिक्कत है, यदि आप उसको प्रॉपरली सुनते नहीं हैं तो आप उसको डील नहीं कर पाएंगे। उस चीज़ की जब तक आप डेप्थ में नहीं जाएंगे, कोई भी मैटर है, आप जब तक उसकी डेप्थ में नहीं जाएंगे आप उसको समझ नहीं पाएंगे, और समझ नहीं पाएंगे तो उसके साथ न्याय नहीं कर पाएंगे, और न्याय नहीं कर पाएंगे तो आपके लीडर होने को कोई मतलब नहीं निकला। तो you have to be a good listener. मैं पिछले चालीस वर्षों से आ, सरकारी कामकाज में हूँ और मैंने गवर्नमेंट के अधिकारियों के साथ बहुत इंटरेक्शन किया है। मैंने अपने कार्य के दौरान देखा कि सरकारी अधिकारी जो हैं वे लिसनिंग में बहुत पुअर हैं, ऐसा मैंने महसूस किया। करीब दस परसेंट अधिकारी ही ऐसे मिलेंगे जो आपको प्रॉपर ढंग से अटेंशन देते हैं और सुनना पसंद करते हैं। हो सकता है ऐसे कुछ कारण हो, हो सकता है वो काम के बोझ से दबे हुए हों, हो सकता है कि कोई और उनके मन में व्यथा हो, सिस्टम के प्रति व्यथा हो या कुछ भी हो। मगर मैंने जो महसूस किया है वो ये किया है कि अधिकांश जब मैं सरकारी अधिकारियों से मिला हूँ तो या तो वे कुछ काम करते रहते हैं, बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते कि आप क्या कहना पसंद कर रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं, आपकी बात का मतलब क्या है, क्या आपकी बात का रिज़ल्ट होना चाहिए, बिल्कुल भी उस पर ध्यान नहीं देते। और मैंने तो ऐसा भी देखा है कि कई तो सुनना ही पसंद नहीं करते। तो मैं अब उनको कैसे लीडर बोल दूं? पर कुछ अधिकारी ऐसे हैं, बहुत सीनियर अधिकारी, मतलब मैं चीफ सेक्रेटरी लेवल के व्यक्ति से मिला हूं और उन्होंने अपना सारा काम छोड़कर मुझे सिर्फ एक मिनट दिया, एक मिनट, पर उस एक मिनट में वो चीज समझ गए कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। तो आज भी मेरे मन में उनके प्रति एक अच्छी छवि है। उस काम का रिजल्ट पॉजिटिव आया या नेगेटिव आया, ये एक अलग टॉपिक है, उस पर मैं डील नहीं करना चाहूँगा। मगर उनके मुझे जो मैं उनसे जब मिला, जब मेरे प्रकरण पर जब उन्होंने बहुत ही ध्यान से सुना, तो मैं भी बहुत ध्यान से उनको प्रॉपरली बता पाया और मुश्किल से एक मिनट लगा होगा जब उन्होंने मेरी बात को सुनकर और उसका कंक्लूजन दे दिया। तो एक अच्छा लीडर होने के लिए you you should be a good listener. यदि आप अच्छे लिसनर नहीं हैं, यदि आप अच्छा लिसन नहीं कर सकते हैं, तो आप डिसीजन नहीं दे पाएंगे, और डिसीजन नहीं दे पाएंगे तो Leadership किस काम की रहेगी? Leadership किसी भी काम की नहीं है। तो ये था पहला अल्फ़ाबेट Leadership के ऊपर, जिसका L का मैंने आज आपसे चर्चा की। कल ई पे चर्चा करूंगा और बताऊंगा कि what E stands for in leadership. Thank you very much.